हाय गाइस, एक बार फिर से आप सबों के बीच एक बड़ी अपडेट के साथ उपस्थित हुआ हूं। जी हां, आज हम बात करने जा रहे हैं बिहार में शिक्षक भर्ती के संदर्भ में। बताते चले कि विगत कई महीनों के इंतजार के बाद अब पुनः शिक्षक नियोजन का रास्ता साफ हुआ है। मिली जानकारी के अनुसार नवंबर माह के प्रथम सप्ताह में शिक्षक भर्ती नियमावली की मंजूरी मिलने की पूरी उम्मीद है। जैसे ही मंजूरी मिलती है, सूबे में एक साथ सातवें चरण में लगभग दो लाख से अधिक शिक्षकों की बहाली की जाएगी। आपको बता दें कि इस माह के अंत तक या नवंबर के प्रथम सप्ताह में शिक्षक बहाली नियमावली को मंजूरी शिक्षा विभाग से मिल जाएगी। बताया जा रहा है कि बहाली प्रक्रिया में पहले माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के लिए लगभग एक लाख इक्कीस हजार पदों पर बहाली की जाएगी। उसके बाद प्रारंभिक विद्यालयों के लिए तकरीबन अस्सी हजार पदों पर बहाली होनी है। वहीं इस बात की भी चर्चा है कि जल्द ही कॉमर्स संकाय के लिए एसटीईटी आयोजित की जाएगी और रिजल्ट आने के तुरंत बाद शिक्षकों की बहाली के लिए वैकेंसी आएगी। शिक्षा विभाग का लक्ष्य है कि आगामी शैक्षिक सत्र 2023-24 के प्रारंभ में माध्यमिक उच्च माध्यमिक विद्यालयों में शिक्षकों की बहाली कर ली जाए ताकि नए सत्र में पठन पाठन सुचारू रूप से चलाई जा सके। वहीं प्रारंभिक शिक्षकों की बात करें तो यह उम्मीद जताई जा रही है कि मार्च अप्रैल तक इसके लिए भी आवेदन लिए जाएंगे और जल्द ही शिक्षकों की भर्ती की जाएगी। तो गाइज, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। इस तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही लाइक, शेयर और कमेंट्स करना ना भूलें। तब तक के लिए विदा चाहता हूं। जय हिंद, जय भारत।